प्यारे विद्यार्थियो, सब तो पहला अब सबनू मेरे वल्लो प्यार पर ये सच्छिय काल जेकर तुसी आजे तक साड़े चैनल नू सब्सक्राइब नहीं किता ता इसनू हुणे सब्सक्राइब कालो ते नाल बेल आइकन नू भी प्रेस कार देओ ता जो साड़ियां सारियां लेटेस्ट वीडियो जे नोटिफिकेशन्ज तो हानू जल्दो जल्द मिल सकन अज जसी नाइन्थ लाज़ा मैथ दा पैस दा टेस्ट जो के ठारा नवंबर दो हजार वीन होया है उसलिशन देखांगे के इस दे वें कोश्चन से सही आंसर की सी ते तुस्सी नादे लब सकते थे ता चलो शुरू करदे आ पैला कोश्चन देख देया सब तो पैला कोश्चन सी अपने कोल के हर एक परीमे संख्या हुन दी है डैश हुंदी है हाज अपनों पता है के जिडियां परिमे संख्यावा हुंदिया ने ते उना दे नाल अपरिमे संख्यावा एना दोनना तो मिलके बंदियां ने अपने कोल वास्तविक संख्यावा एदा मतलब हर एक परिमे संख्या एक वास्तविक संख्या हुंदिया है ते एक अ परिमे संख्या वी वास्तविक संख्या हुंदिया है अपने कोल जड़ा कोश्चन से कोच पुछा गया सी के हर एक परिमे संख्या डैश हुंदिया है लब हर एक परिमेश संख्या एक वास्तविक संख्या यानि के रियल नंबर हुन दिया है जो के 85 चोथी ओप्शन दे विच ता चोथी ओप्शन इस दी कुरेक्ट ओप्शन सी अग्गे आन्या दूजे कोश्चन दे कोश्चन सी के वर्गमूल नो एजड़ा ओहो एक डैश संख्या है आजी वर्गमूल नो जेकर आपा इसे आपा आज गुर्ण खंडा विच तोड़िये ता आपानू मिलेगा वर्गमूल 3 इंटू 3 ते एदा ब एदा मतलब एए पी बटे क्यूदे रूप्च हो गया तो जदों एए पी बटे क्यूदे रूप्च आ गया ता इसलिए एए एक परिमेश संख्या होएगी क्योंके हर एक परिमेश संख्या पी बटे क्यूदे रूप विच हुंदी है सो एह होएगा एक rational number सो पहली option is the correct option सी अगे आने यां तीजे question ते question सी के हेट लिखें विच्चों केड़ी दो पदावाली यानि के विच्च दो terms होन गिया पाद यानि के terms ते कात होएगी ओदी 20 हाँ जी कात एदा मतलब विरियेबल दी जड़ी कात है हो वि होनी चाहिएदी है अपा देख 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 दे है विरियेबल दी कात वि कीच पई है विरियेबल दी कात विच्च है विरियेबल दी कात दो कात वि एदे विच्ची है ते एदे पद किन्दे ने एक काहा ते एक आहा सो दो पादने ते वेरियेबल दी यानि के चल्दी का आतवी वी है सो एही अपना पढ़ना सी आंसर सो तीजी ओप्शन तीजी कोश्चन देलाई क्रेक्ट ओप्शन सी अगे चोथे कोश्चन दे आईए तो चोथा कोश्चन सी x स्केर माइनस x हाँ जी अपने कोल है x स्केर माइनस x ते दे वेच चल्द है x उस दी वत वत का आत है 2 जदों चल्दी का आत वत वत 2 होवे ता एहे इस तरह दा जड़ा बहुपद होएगा पोलिनोमिय लोईक 2 काती बहुपद होएगा सो इट मींज इस दा आंसर सी 2 काती यानि के क्वाड्रेटिक जो के प्यासी दूजी ओप्षन दे विच ता एए ओप्षन इस दी सही ओप्षन सी अग्गे पंजबा कोश्चन सी जे कर a b अते c एक लाइन ते तिन बिंदू हन हाँ जी एक लाइन बना लेने आ अधे तिन बिंदू ने a b c ते किया की होया किस तरह ने हो b है ज़ा ओ a याते c दे विचकार है a इस थे आ c है इस थे बि है उना दे विचकार ता ऐना चोगेरा सही होएगा है प्यूण दी विच्चों ok बि है विचकार त एंदा मतलब A तो B तक जावांगे अपां ता बढ़ेया A B ओदे विच B तो C तक जाईए यानि के B C नू जोड़िए ता अपां पोँचगे A तो चलके किते तक अपां A तो चलके C तक पोँचगे अधा मतलब एब रबर होना चाहिए दे A C दे सो झड़ी ऑप्षिन दे विचा पहीं सी ओहीं ओप्षिन साहीं ओप्षिन सी दे एकर है सी आपने को लास्ट ओप्षिन दे विचिते ता हां चोती आपशन पंजमें कोश्ण सी हिजा ओगे आन्ने आएल्चेमें कोश्चन दे बौपद यानि के पॉरीनोमियल देता होया सी अपानों 2x प्लस 7 इस दी 0 पुछी हो इसी 0 यानिके 0 ते किसे भी बोपद दी जदों अपान सिफर कड़नी होवे उनूं 0 दे बराबर रख देने हा ते fx नूं 0 दे बराबर रखांगे दा मतलब 2x प्लस 7 हो गया 0 दे बराबर ते दे बिच ओं x दी वैल्यू लब्बनी सी होन x दी वैल्यू लब्बन दे लई x वाले पास से जड़ी या चीज़ा नहीं हो दूज़े पास से पेज़ा जाएगा x नूं करना है अपान कला तो सब्स पहला 7 जड़ा है उद्दर पेज जांके ता आजेगा 2x ब्रबर और 7 इदर है प्लस दा उद्दर जाके हो जेगा इह माइनस दा होने है 2 जड़ा है x दे नाल हो रहे है गुणा ता दूज़े पास से जाके करेगा इह डिवाइड यानिके पाग ते पाग दे वि कोश्चन ते कोश्चन सी के x तो रहे तो जड़ा बिंदू है a-20 उस दी दूरी किन्नी है या किन्ने ही काईया उस दी दूरी है ओके अपा पहला देख लिए के x-axis से y-axis बना लिए ओके आ है अपने कोल x तो रहे इद्दर x प्लस दा इद्दर x माइनस इद्दर उपर y प क्योंकि इद्दर इद्दर 1 माइनस दा 1 माईनस दा 2 ते y ता है 0 देखो y अला हिस्सा 0 है ते पहला हिस्सा होंदा x दा और y अला हिस्सा 0 पूरे x तो रहे दे उत्ते y हमेश्चा 0 होंदा ता ए वाला जड़ा बिंदू उने के हूए है इह बिंदू इद्दर होएगा a-bि तो होन उने किया कि x तो रहे तो इस दी दूरी किन्य है जेकर कोई बिंदू पर ऑपा उधी दूरी देख साध्या पर हो खुद होन x तो रहे तो इसलई उस दी x तो रहे तो दूरी होएगी 0 यहां तो जो के 85 चौथी ऑप्षन देवे च्टा चौथी ऑप्षन सत्यमें अगे आने आठ में कोश्यन ते पुछे आ गया सी माइनस थ्री फोर है जेड़ा एहे किस चोथाई दे विच मुझूद है हाँ जी अपने कोल हुंदियाने चार चोथाईया क्योंकि जदो एक्स तू रहते वाई तू रहा एक दुझे नू कट देने ता चार चोथाईया बन यहां एद्धर एकस प्लस दा एद्धर माइनस दा उपर वाई प्लस दा एते यह थे वाई माइनस दा आप एली चोथाई पहली चोथाई पहली चोथाई चोथाई जड़ा बिंदू होंदा होदे दोने प्लस दे रहें दूझे चोथाई दिगाल करिए ता ओधे विच प्यासी एहें प्यासी अपने कोल दूजी चो थाई देवेच तो इस दा आंसर बढ़ना सी second quadrant यानि के दूजी चो थाई जो इस दा सही answer सी तीजे जो था इच कोई बिंदू होंदा है दा ओधे दोनों माइनस दे होंदे ने एकस ते वाई कोईडिनेट चो थी चो थाई देवे चेद्रों वाई माइनस दा ते एकस देखे दा प्लस दा ओधे कोईडिनेट एकस प्लस दा ते वाई माइनस दा होंदे है फिलहाल अपने कोल एर्थ कोईडिन दा अंसर सी सेकेंड कोईडिन्ट अग्गे अन्या नो में कोईडिन ते नोवा कोईडिन सी उस तरे पो जदा खेत्रफल पता करो जिजियां दो पुझावां अपनों दे रखियां सी ते नाल ही दिता होया सी परिमाप हांजी है बार में चेप्टर जड़ा हीरो दा सुत्तर वाला चेप्टर अओधे विच्चों सी कोईश्यन हांजी दो पुझावां दे दितियां यानि ए दी वेल्यू है अपने कोल बी दी वेल्यू है ते परिमाप है परिमाप दे विच्चों ए ते बीदा जोड़ करके अपना कटा जोड़ कटा जिता जाएगा ते जी पुझा आजेगी बी आली माइनस अठारा ते दस अठाई ते बी आली चोटाई कटा ये तां सी आजेगा अपने कोल 14 सेंटिमेटर इस तो बाद S कटना हुंदा है अपना ते S हुंदा है परिमाप दा अद्दा अर्द परिमाप ते प याडी दा हो जाना सी अद्दा कटिंग करके मिल जाना सी 21 सो S आगे अपने कोल 21 सेंटिमेटर इस तो बाद आंदा हुंदा है खित्रफाल दा फॉर्मिला एरिया यानिके ब्रबर वर्ग मूल S, S माइनस A, S माइनस B ते S माइनस C वैल्यूस पर निया सी याज दी जगा 21 गुणा 21 माइनस A दी वैल्यू 18 फेर नाल 21 माइनस B दी वैल्यू 10 फेर नाल 21 माइनस C दी वैल्यू जोकी I, S अपने कोल 14 सो 14 आ याना सी यत्थे ते उत्ते ओधा वर्ग मूल सारे दा होन एनू सोल करना सी अंदर आ याना सी 21 गुणा 21 गुणा 21 गुणा 28 गुणा के 3 फेर 21 गुणा 10 गुणा के 11 ते फेर 21 गुणा के 7 आँ जी वर्गमूल आ इककी नूँ आपपा तोड लेना सी 7 गुणा तेन दे विच एक तेन पे आए फिर 11 फिर 7 ते ओधा वर्गमूल होन तेन दा एक जोडा बान गया ते 7 दा एक जोडा बान गया है आञेशी बार तेन गुणा च एना सी बाहर अंदरा आञेशी यहा कला गयारां ता एदा आँसर बान जाना सी अपने कोल 21 वर्गमूल 11 सेंटीमीटर स्क्यार जो के प्यास ही अपने को चोथी ओप्शन दे विच ता चोथी ओप्शन इस दी सही ओप्शन सी अग्गे आज ये दसमे कोश्चन दे ता दसमे कोश्चन चे पुछे है के त्रपो इदे खेतर फाल लई जड़ा हीरो दा सूत्र यानी हैरन सा फॉर्मिला यूज कर दे विच एस की हुंदा है हाँ जी आप आप होने पिछले कोश्चन चे गाल किती है के एस हुंदा है परिमाप दा अद्दा ते ये दा मतलब ओह हुंदा है अर्ध परिमाप धे विच एबी पैलल सी सी डी धे ये दोन्नो एक दूजी दे दितियां हुएं जी समांतर F Eप्रेंटीकूलर सी डी यानी F E सी डी दे दितुतने है लूंब ते utतवाद GED एउगल है जीड़ा G ED आउवडा जीड़ां एउगल है एदिता हो मुए है आप नू एक सो पैंती डिग्री ता एंगल AGE दा मुल पता करना सी एंगल AGE यानि के A एंगल दा मुल अपा पता करना सी अपा देख देपाई यहां के इत्थे डायग्राम दे विच अपने को ओल AGE तो जान दे होए D तक एक Z बन रहे है खुला जया इस तरह ते जदों आहारे खामा हुंदियाने समांतर ता Z ते जड़े कोर्नर्स ते एंगल बन देने ओ हुंदेने एक आंतर कोण ते ही आपस चुन देने ब्रबर एदा मतलब AGE एंगल है जड़ा एंगल AGE वहु ब्रबर होएगा किस दे एंगल GED दे ते GED दी वैलू दा पन देती हुई एक सो पैनती डिग्री ते जड़ा मतलब एंगल AGE आएगा एक सो पैनती डिग्री ते जो के ब्यासी चोथी ओप्शन दे विच असो चोथी ओप्शन गयर में कोश्चन दी सही ओप्शन सी अग्गे आएए बार में कोश्चन दे उन्हाने किया होया सी के एक त्रेपो जए ABC जिदे विच AB थे BC ब्रबर ने ते एंगल B दी वैलू देती हुई है 70 डिग्री ते नाली किया AB इक्वल टू BC सो AB थे BC ने ब्रबर ता आपा एदा मुल पता करना है हुण आपा देख साथे हां के AB थे BC ब्रबर ने इना दे समने आले कोण ने जड़े एंगल A थे एंगल C एवी होण के ब्रबर क्योंके समान पुझा आवाँ दे सनमुक कोण हों देने समान सो एना दोना नू आपा एकस ले ले लने हा ता आपने कोल आजेगा होण X प्लस X प्लस 77 डिगरी तरे पोई दे तिन्नों कोणां दा जोड जो के ब्रबर होएगा 180 डिगरी दे X ते X होगे आपने कोल 2X ब्राबर 80 डिगरी नू जाके उद्दर कटा दांगे 180 डिगरी चों 70 डिगरी दियांगे कटा ता आजेगा 2X ब्राबर 110 डिगरी होण इत्थे 2X नू मल्टिप्लाई करता पे उद्दर जाके करेगा डिवाइड 110 बटे 2 कटिंग करके आजेगा 55 डिगरी ते X अपाँ A नू X मन्ने आ सी होण X आगे 55 डिगरी ता मतलब A दी वैलिव आगी अपने को 55 डिगरी तो जोके 85 तीजी ओप्शन देविच ता तीजी ओप्शन इस दी सही ओप्शन सी अगे आईए तेर में कोश्चन ते ता कोश्चन सी के डाइगराम दे विच P समांतर है क्यों दे आहा दोनों ने पहले लिख दुझे दे ता एकस पता करना सी आपाँ आहा एदे विचों X लबना सी अपाँ देख सा देयां के A रेखामा समांतर ने ते आरे ना दी है काट मी रेखा इस तरहां आ जड़े एंगल बनगे आहा होनगे संगत कोण केड़े कोण संगत ते रेखामा समांतर होन ता संगत कोण होन देने बराबर ता आ सत्तर है ता आवी किनना होजेगा सत्तर डिगरी होन दो X ते सत्तर डिगरी दा जोड एक ही दे ब्राबर होएगा 180 डिग्री दे क्यों क्योंकि एहे बनेगा एक रेखी जोड़ा एहे दोने एक सिद्धी रेखाते पएने इन दा जोड 180 डिग्री होजेगा उत्थों आपने एक सिद्धी वैल्यू कट आँगे इन्हों उत्थों जाके कटा हमांगे तान 2x आजेगा 180 डिग्री माइनस 70 डिग्री तान 2x आगे आपने कोल 110 डिग्री हाँ जी पिछले कोशनल आउनसर ही बनेगा इस दा भी तान x आज के 14 गोशन सी अपने कोल के ट्राइंगल दित्ती होई सी pqr ओधे विच अपनू q एंगल दित्ता होया सी 40 डिग्री ते नाल ही pq ते pr दित्ती हो याने ब्रबर क्योंके इना दे उत्ते लगया होया है निशान इदा मतलब है आपस्च ब्रबर ने ते ps दित्ती होया इस दे विच मद्धिका यानि के मीडियन ते उनना ने पुछिया सी एंगल qps किनना है qps आ एंगल दी वैल्यू उनना ने अपनू पुछी सी होने जे कर आपना इस ट्राइंगल हो देखिए क्योंके दो पुज आमा ब्रबर ने इसलिए केड़ी ट्राइंगल होएगी यह होएगी समदो पुजीत्रे पुज यानि के आईसो स्लिए स्ट्राइंगल होण जेकर समदो पुजीत्रे पुज दे विच मद्धिका दी गल करी है तो जड़ी मद्धिका हों दी है समदो पुजीत्रे पुज दी ओहो लंब दा कम कर दी है उस त्रे पुज दे विच इसे तरह है सो हुन अपने कोल जड़ी PS है यहें बन जेगी लंब किस दे उत्ते QR दे उत्ते सो आ कोण अपनों मिल जेगा उत्तो 90 डिग्री क्योंके यहें इस दे उत्ते होगी लंब हुन अपना ट्राइंगल PQS नू देखिए ता ट्राइंगल PQS उत्ते विच आ एंगल 40 डिग्री है आ हो गया 90 डिग्री सो 40 डिग्री 90 डिग्री इना दा जोड प्लस जेडा कोण आपा पता करने है QPS एना सारें दा जोड होजेगा 180 डिग्री आ दोने बन जानगे अपने कोल जोड के 130 डिग्री ते एंगल QPS है जेडा 180 डिविच आए ना जोड होजेगा 130 डिग्री उत्त जाके 180 डिविच डिविच जोड का दे आंगे इना 180 डिविच डिविच कोण कटा आवाँगे ता एंगल QPS आजेगा अपने कोल डिग्री तेज़ दा अंसरा गेट मिन्स पंजार डिग्री जो के 85 दुजी ओप्शन दे वेच तो दुजी ओप्शन इस कोश्चन दे लई सही ओप्शन सी अगे अन्या पंदर में कोश्चन ते तब अंदर में कोश्चन सी अपने को ओल के सीमट दे 6 थेले ने उनना दे उते 10 किलोग्राम लिखे आ गया है पार भई उनना दा ते असल दे वेच ओना ची इनना कितना है मोँ सीमट दा पार 10.1 किलोग्राम 9.95 10.4 9.93 10.8 ते पूरा 10 ता एक थेला चानक चुणे आ गया है ते वेच 10 किलोग्राम तों सीमेंट कट होवे इस दी संभावना पता कर नी सी होणे कोल किन्ने ने 6 सो हेठा ता आना सी आपने को 6 योगे संभावना दे वेच कोल प्रणा मांदे हुन देने हेठा उपर आवना सी ओ संख्या या ओ थे देने दो जिना दे वेच पार 10 किलोग्राम तो है कट इस तो बादे दिया पकार सहदे सी कटिंग दो दे टेबल च छे आन दे ते इन ते सो एक बट्टे ते ना याना सी इस दा आंसर जोके प्यासी दूजी ओप्शन दे विच ता दूजी ओप्शन इस दी सही ओप्शन सी अगे आईए सोल में कोश्चन ते ये भी बहुत सोखा कोश्चन सी कोई कमपनी दिया लोटरी दिया टिक्ता ने 1000 ते ओदे विच ओए नाम निकलने ने 5 ता इनाम जितन दी संभावना हां जी संभावना प्रोबिबिल्टी यानिके कोल पर इनाम हेठा जिमें पहलना विग किती है सो 1000 आयाना सी हेठा ते निकलने के ने ने नाम पांज ता उपरा आयाना सी अपने कोल पांज और इना दी कटिंगों साथी पांज दे पहाड़े दे वेच हजार आंदे 200 ते एक बटे 200 इस दा बनना सी आंसर जो के 85 दूजी ओप्शन दे वेच ता दूजी ओप्शन इस दी सही ओप्शन सी अगेस तार्मा कोश्चन सी कहनद है परिखन यानिके ओब्सर्वेशनस आपने दित्टीयां सी अपने पता करणा सी is the मद्धी का यानिके मीडियन ते मीडियन या मद्धी का हुन्दे विच खाल ला अंकडा कदों जदों दित्ते अंकड़े न्वं आपम वद्दे या कटदे करामदे विच लिख लिए उसनो बाद जो विचका आदला अंकड़ा हुंदा है सब देटे अंकड़े आनू वद्दे करामच लिख लेना सी सब तो पहला सब तो छोटा अंकड़ा जो के हैं अपने कोल एकसो चुतारी सो एक सो चुताली, फिर दूज्य नमबर ते एक सो पंताली, एक सो पंताली हो जणा सी उसत बाद आना कि गा 117 तो बाद 180 तो एभी हो गया फिर 109 ते उसतो बाद 150 उसतो बाद 122 फिर 155 ते उसतो बाद 160 हां जी देखेए कि इन्हें अंकड़े ने है सुसारे होगे ओन ता एक दो तेन चार पांचे साथ ता नो अंकड़े ने अपने कुल विच्कार बाच गया 109 ता 119 ही अपने कुल होएगा मद दीका है ते जो के प्यासी दूजी ओप्शन देवेच ता दूजी option is the correct option सी जेकर विचकार दो अंकड़े बच जान दे ताँ उस case चपन दो नदा जोड़ करके दो नल कर देनी सी पाग उत्थों अपनू आंसर मिलना सी तो जेकर विचकार इको अंकड़ा बचे ताँ ओही सिद्धा मद्धी का बन जन दे सु अग्गे अन्या अठार में question ते जो के सी के दो वर्गंतराल ने दास्तों वी ते वी तों ती एना चों केड़े वर्गंतराल दे विच वी नू शामल किता जावेगा हाँ जी जदवी अपन केसे वर्गंतराल दी गल कर दे हाँ दास्तों वी दी गल करिए ता एदे विच जड़ी एदी हेटली सीमा दास्तों लेके ग्यारां बारां करदे करदे उन्नी तक दियां संख्या मां शामिल करनी आउं दियां ते उपडली सीमा वी याली जड़ी संख्या दिया वे देविच शामिल नहीं किती जान दी तो एदा मलब जड़ा V है हो इस चनी सी शामिल होना ओ अगले वरगंतराल V तो ती देविच शामिल होना सी तो इट मींज इस दा अंसर सी V तो ती जोके प्यासी दूजी ओप्शन देविच अगे उन्नीमा देखिए ताओ सी अपने कोल X प्लस 2Y ब्रबर 2 देविच केड़ा बिंदू Y तो रेनू कटदा है ओके Y तो रेनू कटदा है अपा देखते हैं जदो भी अपा X तो रबना ने आते Y तो रबना ने आता कोई भी बिंदू Y तो रेते कदों होएगा अपने कोल कोई भी बिंदू Y तो रेते कदों होएगा जदो उस दा X वाला जड़ा पार्ट होवे 0 X कोडनेट 0 होवे तो एदा मतलब Y तो रेते बिंदू लबन देले आपा X नू पर ना सी 0 है दे विच तो जेकर X नू पर ये 0 प्लस 2Y बराबर 2 तो उस दो बाद Y आजएगा आपने कोल आदो उद्दर जाके दो नू करेगा डिवाइड कटिंग अरके मिल जएगा एक तो Y दी वैलियो आगी तो X पर या सी आपा 0 तो बिंदू हो गया 0,1 तो 0,1 आपने कोल कित्थे पर है X दी वैलियो दो चाल सी तो इक्वेशन सी 3X-11Y is equal to 10 ताक एंदा इस दे लई किनने हल हो सकते ने 1 हल, 2 हल, अनिक का हल या फिर कोई हल नहीं हाँ जी जेडी भी अपनों इस तरह दी इक्वेशन दित्ती होएगी रेखी इक्वेशन या रेखी समिकर्ण ओधे विच्च आपा X दी एक वैलियो पर आँगे ता उस दे बदले आपा Y दी वैलियो कर सकते हैं ते X दी वैलियो वदाई जामागे या बदली जामागे ता Y दी वैलियो भी बदली जाएगी एदा मतलब इदे विच्छ आपा एक्स दियां अंगेंट वेल्यूस दे लेई वाई दियां अंगेंट वेल्यूस आपनों मिल जानगी है ते क्योंके एक्स दी वेल्यू ते वाई दी वेल्यू ही किसे समी करनदा हुंदा है हल तो क्योंकि आप X भी अंगेंट ले ऐसा दे या ते Y भी अंगेंट मिल जानगे इसलिए अपनों कुल मिला के अंगेंट हल मिल जानगे ता it means इस आंसर होएगा infinitely many solution यानि के अनिका हल तो इस दी तीजी ओप्शन सही ओप्शन सी तो स्टूडेंट इस दे नाल ही तो अड़ें नुवंबर दा जड़ा मैं दा पैस दा टेस्ट सी उस दा solution होँदा है complete मैंनू उमीद है तो हानुए सारे questions चंगी तरह समझा गे होँगे पता लग गया होएगा कि questions दे सही answers की सी ते तुसी ये हेके में लबने सी ते आनाले समय देवेचे तुसे इस तो ज़रूर फाइदा उठाऊंगे वीडियो चंगी लगी होए ता इसनू लाइक करना ते अपने होल फ्रेंड से स्टूडेंट से नाल शेयर ज़रूर करना ते वीडियो नू लास तक देखन ले तो अड़ा सारे हैंदा थाइक्स